दिल्ली और उसके आसपास के इलाकों में इन दिनों शीतलहर का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। दिल्ली में ठंड काफी ज्यादा बढ़ गई है और इस सर्दी में पहली बार तापमान चार डिग्री सेल्सियस से नीचे चला गया है। ऐसे में मौसम विभाग ने बताया है कि दिल्ली के बस स्टेशन सफदरजंग में रविवार की सुबह चार दशमलव छह डिग्री तापमान दर्ज किया गया, जबकि जाफरपुर में ये तीन दशमलव तीन डिग्री और लोधी रोड पर तीन दशमलव छह डिग्री तक गिर गया था। ठंड के बढ़ते प्रकोप की वजह से मौसम विभाग ने रविवार सोमवार दोनों ही दिन दिल्ली में येलो अलर्ट जारी किया है। ये चार तस्वीरें भी आप देख रहे हैं कि किस तरह से पूरा उत्तर भारत इस समय ठंड की चपेट में है। दिल्ली में धुंध कितनी ज्यादा ठंड की वजह से हो गई है। साथ ही uttar pradesh की तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां पर लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ रहा है। स्कूल जाने के लिए इतनी ठंड में बच्चे मजबूर हैं। Uttarakhand में भी आप देख सकते हैं कि ठंड इस कदर बढ़ गई है, बर्फबारी होने से तापमान माइनस में पहुंच चुका है। साथ ही चौथी तस्वीर भी आपको दिल्ली एन सी आर की दिखा रहे हैं। तो चार ये अलग अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें, I am D ने मौसम विज्ञान महानिदेशक आर के जैनामणि ने बताया है कि चौबीस या पच्चीस दिसंबर को बूंदाबांदी भी हो सकती है। साथ ही I am D ने Uttarakhand के लिए भी अठारह से इक्कीस दिसंबर के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। राज्य के कई स्थान जैसे रानी चौरी, मुक्तेश्वर, मसूरी, पिथौरागढ़ और नई टिहरी में पास पारा जो है अब जीरो या लगभग उससे भी कम माइनस में जा सकता है। तो ऐसे में ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। साथ ही आपको बता दें, मौसम विभाग ने पच्चीस दिसंबर को बूंदाबांदी की चेतावनी भी जारी की है। अनुमान जताया है कि पच्चीस दिसंबर को बूंदाबांदी हो सकती है। तो ऐसे में पूरे उत्तर भारत में ठंड का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। Uttarakhand की बात करें तो वहां पर भी पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी होने की वजह से मैदानी इलाकों में ठंड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए Uttarakhand से हमारे ब्यूरो चीफ सुभाष गौड़ हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। सुभाष, जिस तरह से देखें इस समय पूरे उत्तर भारत में ठंड का प्रकोप लगातार बरकरार है। मौसम विभाग ने भी चेतावनी जारी कर दी है कि शीतलहर लोगों को और ज्यादा तीन चार दिन तक झेलनी पड़ सकती है और बूंदाबांदी के भी यहाँ पर आसार जताए गए हैं। अगर Uttarakhand की बात की जाए तो वहां पर ठंड किस कदर है?
जी बिल्कुल पारुल, Uttarakhand में जो ठंड का जो प्रकोप है वो लगातार तेजी से बढ़ रहा है और कहा जा सकता है कि खासतौर से जो पर्वतीय क्षेत्र हैं, खासतौर से चमोली जनपद, रुद्रप्रयाग जनपद या फिर जो हिल स्टेशन है, जो कहा चाहे नैनीताल की बात कर ली जाए या फिर चोपता की बात कर ली जाए, औली की बात कर ली जाए, इन क्षेत्रों में लगातार जो पर्यटक हैं वो बहुत सं-, अधिक संख्या में इस समय मौजूद होते थे। लेकिन क्योंकि कोविड के चलते लोगों को बिना आर टी पी सी आर और डबल डोज के ना होने के चलते उन्हें Uttarakhand में प्रवेश मना किया गया और उनको उनके लोगों की एंट्री ना होने के चलते इस समय जो पर्यटक हैं वो कम संख्या में दिख रहे हैं। लेकिन क्योंकि मौसम बहुत ज्यादा शुष्क हो चुका है और ये कहा जा सकता है कि जो शीतलहर है वो लगातार शनिवार देर शाम से राजधानी देहरादून, हरिद्वार जैसे मैदानी क्षेत्रों में देखने को मिल रही है, जिसके बाद ठंड जो है वो बहुत, अ, कहा जा सकता है कि बढ़ चुकी है। और खासतौर से मौसम विभाग की अगर बात करें तो आगामी चार दिनों तक जो शीतलहर है वो, अ, इस तरीके से लगातार बढ़ती रहेगी और कहा जा सकता है कि सूखी सर्दी पूरे प्रदेश में देखने को मिल रही है। हालांकि अगर, अ, बात कर जी, बात करी जाए चमोली जनपद की तो वहाँ कहीं ऐसे स्रोत हैं जो सूख चुके हैं, यानी कि जम चुके हैं बर्फ के, अ, पानी, क्योंकि मौसम ठंडा होने के चलते जो पानी है वो जम चुका है और लोगों को कहीं ना कहीं पानी की दिक्कतों का सामना भी उन क्षेत्रों में करना पड़ रहा है। वहीं अगर केदारनाथ धाम की बात कर ली जाए तो वहाँ लगातार पिछले एक हफ्ते से माइनस में जो टेम्परेचर है वो, अ, देखा गया और इसके साथ ही क्योंकि शुष्क मौसम होने के चलते लगातार जो सर्दी है वो बहुत अधिक संख्या में केदारनाथ धाम में भी देखने को मिल रही है। लगभग माइनस चार डिग्री से लेकर छह डिग्री तक का, अ, डिग्री सेल्सियस का जो ताप-, तापमान है वो केदारनाथ धाम में देखा जा रहा है और कहा जा सकता है कि यही हाल और अन्य क्षेत्रों में, अन्य धामों में भी हो रहा है।
बिल्कुल सुभाष, यानी कि पूरे Uttarakhand में ठंड का प्रकोप जारी है। अगर प्रशासन की बात कर ली जाए सुभाष, तो प्रशासन की तरफ से क्या कुछ इंतजाम किए जा रहे हैं?
जी
बिल्कुल सुभाष, देखिए पूरे Uttarakhand में ठंड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। आपने अलग अलग जिले की बात बताई कि कहां पर अभी कैसे हालात है। अगर प्रशासन की बात की जाए, प्रशासन की तरफ से क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं? क्या अलाव की सुविधा लोगों को दी जा रही है? रैन बसेरे खोल दिए गए हैं? कैसी व्यवस्था है प्रशासन की तरफ से?
जी बिल्कुल, अगर बात कर ली जाए प्रशासन व्य-, की व्यवस्थाओं की सर्दी में तो नगर निगम की जो व्यवस्थाएं हैं वो खासतौर से राजधानी देहरादून में, हरिद्वार में या फिर कहा जा सकता है कोटद्वार जैसे जो श-, शहरी क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में देखने को मिल रही है और अलाव की व्यवस्था नगर निगम द्वारा लगातार की गई है। खासतौर से जो ब-, अ, बस अड्डे हैं उन स्थानों पर, रेलवे स्टेशन उन स्थानों पर के लिए बेहतर व्यवस्था देने के लिए लोगों को सुविधा राज्य सरकार कर सकती है या फिर कहा जा सकता है जो नगर निगम कर सकता है वो देखने को मिल रहा है। लेकिन इसके साथ ही क्योंकि अलाव की जो व्यवस्था है वो केवल चुनिंदा जगहों पर की जाती है नगर निगम के जरिए, चाहे वो रेलवे स्टेशन हो, बस अड्डा हो या फिर मुख्य जो चौराहे हैं राजधानी देहरादून के या फिर अन्य शहरों के, उन क्षेत्रों में ही अलाव की व्यवस्था कराई जाती है। उसके अलावा पूरे शहर में जो तमाम जो और जगह हैं जहां लोग मिलते हैं, रैन बसेरे, उन स्थानों पर अभी अलाव की व्यवस्था नहीं की गई। लेकिन क्योंकि उन लोगों को कहा गया है कि सर्दी से बचने के लिए वो रैन बसेरे में रह सकते हैं, वहाँ तमाम व्यवस्थाएं उनके लिए की गई हैं।
तो कहा जा सकता है कि ठंड के प्रकोप से ज़रूर राज्य सरकार भी चाहती है कि जो लोग जिनके गा- जिनके पास छत नहीं है रहने के लिए, उन लोगों के लिए बेहतर व्यवस्था की जाए। लेकिन कुल मिला के कहा जा सकता है कि मौसम विभाग का जो अलर्ट है, येलो अलर्ट खासतौर से Uttarakhand के लिए है, उसमें ये कहा जा सकता है कि आगामी जो चार दिन हैं उन दिनों में सर्दियां और बढ़ सकती हैं।
बिल्कुल सुभाष, और देखिए लगातार प्रशासन की तरफ से तो इंतजाम किए जा रहे हैं, लेकिन अगर पर्यटकों की बात की जाए तो क्या पर्यटकों की संख्या में इजाफा हो रहा है या कमी देखने के लिए मिल रही है? क्योंकि देखिए पहले भी आपने जिस तरह से बताया कि कोरोना का खतरा बढ़ रहा है, प्रशासन की तरफ से गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं, लेकिन इस मौसम का लोग जो है बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं कि जब पहाड़ों पर बर्फबारी होगी तो उसका मजा लेने के लिए, लुत्फ उठाने के लिए लोग भारी संख्या में पहुंचते हैं।
जी बिल्कुल पारुल, कहा जा सकता है कि जैसे ही Uttarakhand में सर्दियों का मौसम आता है, जैसे ही सीजन की जो पहली बर्फ है वो लोग अ, न्यूज़ में या जैसे हम लोगों के जरिए सुनते हैं, तो वो लोग Uttarakhand का आने का रुख करते हैं। और कहा जा सकता है कि उस समय जो पर्यटक हैं वो बहुत अधिक संख्या में Uttarakhand में पहुंचते हैं। और कई बार ऐसा देखा जाता है कि पुलिस प्रशासन को व्यवस्था बनाने में भी बहुत अधिक दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन क्योंकि जिस तरीके से कोविड की तीसरी लहर का खतरा बताया जा रहा है और उसको लेकर राज्य सरकार, प्रशासन और जिला प्रशासन पूरी तरीके से तैयार नजर आ रहा है, तो ऐसे में सबसे बड़ी मजबूरी पर्यटकों की ये भी है कि या तो उनके पास वैक्सीन की दोनों डोज लगे होने के साथ सर्टिफिकेट वो अपने साथ लेकर आए, या फिर वो R T P C R report करवा कर Uttarakhand में प्रवेश कर सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा कोई और ऑप्शन उन लोगों के पास नहीं है कि वो हिल स्टेशन में पहुंच सके, Uttarakhand के अंदर प्रवेश कर सके। तो इसी वजह से ये देखा जा सकता है कि इस समय तो पर्यटकों की संख्या में उतना इजाफा नहीं है जितना और सालों में देखा जाता था।
चलिए ठीक है सुभाष, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो Uttarakhand की जो स्थिति है उसकी जानकारी हमारे ब्यूरो चीफ दे रहे थे। सुभाष लगातार बता रहे थे कि Uttarakhand में मौसम किस तरह से बना हुआ है, लोगों को किन परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तस्वीरें आप एक बार फिर देख सकते हैं कि ठंड किस कदर बढ़ गई है कि लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ रहा है। साथ ही आपको बता दें कि मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है क्योंकि ठंड का ये प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है और ऐसे में मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है कि अभी भी आने वाले कुछ दिनों में राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। तो ऐसे में uttar pradesh में भी ठंड से हालात जो हैं वो लगातार खराब होते जा रहे हैं क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। इसी पर ज़्यादा जानकारी गाजियाबाद से हमारे संवाददाता देंगे जितेंद्र गौतम, हमारे साथ यहाँ पर जुड़ गए हैं। जितेंद्र, जिस तरह से पूरे उत्तर भारत में इस समय ठंड का प्रकोप देखा जा रहा है, गाजियाबाद में अभी हालात कैसे हैं, कैसी तस्वीर आप देख पा रहे हैं?
जी बिल्कुल, देखिए अगर गाजियाबाद की बात की जाए तो गाजियाबाद में जो टेम्परेचर है वो सुबह सात के आसपास था और अब धीरे धीरे जिस तरह से दिन चढ़ रहा है तो बारह के आसपास पहुंचा है और शाम को फिर वही पाँच से छह के बीच में पहुंच जाएगा। और पाँच से छह के बीच का जो दिल्ली एन सी आर और गाजियाबाद का जो टेम्परेचर है उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि गाजियाबाद में किस कदर की ठंड होगी। लोग जो है यहाँ पर अलाव का सहारा ले रहे हैं, गर्म कपड़े पहन रहे हैं और जितना हो सके वो घर से कम बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि ये जो ठंड है अगर किसी को भी बीमार कर देती है तो आने वाले समय में उनको काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। जी
बिल्कुल जितेंद्र, प्रशासन की तरफ से क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं लोगों के लिए ठंड से बचने के लिए? क्योंकि देखिए तमाम लोग ऐसे देखते हैं कि जिनके पास घर नहीं होता, जो फुटपाथ पर सोते हैं और झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, तो उनके लिए क्या कुछ इंतजाम प्रशासन कर रहा है?
जी बिल्कुल, देखिए एक तो नगर निगम की तरफ से जगह जगह पर जो है अलाव की व्यवस्था की जा रही है और उसके अलावा अगर प्रशासन की बात करें, खासकर गाजियाबाद प्रशासन की बात करें तो अलग अलग जगह पर रेन बसेरे बनाए गए हैं जो पहले भी चलते आ रहे थे, इस बार भी उनको दुरुस्त किया गया है और उनके लगातार निरीक्षण किए जा रहे हैं। जो सरकारी अधिकारी हैं वो लगातार उनके निरीक्षण कर रहे हैं कि लोग किस तरह से वहां पर पहुंच रहे हैं, किस तरह की वहां पर व्यवस्था दी गई है, क्या वहां पर अलाव की व्यवस्था है, क्या वहां पर सोने के हिसाब से जो कपड़े होने चाहिए उन तमाम चीजों की व्यवस्था है। इन तमाम चीजों की व्यवस्थाओं को लेकर गाजियाबाद में लगातार एक खलबली सी मची हुई है और जो लोग हैं वो भी रैन बसेरे का काफी जो है सहारा ले रहे हैं, क्योंकि अगर गाजियाबाद की बात की जाए तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो गाजियाबाद में नहीं रहते लेकिन रात को आए दिन फंस जाते हैं या फिर उनके पास तमाम चीजें होती है।
जितेंद्र, आपकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच पा रही है। चलिए शायद कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, सही करने की कोशिश करेंगे, नेटवर्क इशू है। तो जितेंद्र की आवाज नहीं आ रही है। ऐसे में गाजियाबाद में किस तरह से मौसम बदलता जा रहा है और ठंड का प्रकोप बढ़ रहा है, उसकी जानकारी हम तक पहुंचा रहे थे जितेंद्र। लगातार हम अलग अलग जिलों से तमाम संवाददाताओं को यहां पर जोड़ रहे हैं ताकि पूरे उत्तर भारत में किस तरह से ठंड का प्रकोप बना हुआ है ये पता चल सके और लोगों को क्या कुछ सुविधाएं मिल रही हैं, प्रशासन क्या कुछ सुविधाएं दे रहा है, इसकी भी जो है वो जानकारी हम पहुंचा रहे हैं। लेकिन ऐसे में आपको बता दें कि मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है और आने वाले तीन दिनों के लिए मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है कि शीतलहर से कोई भी आराम लोगों को नहीं मिलेगा। इसी तरह से ठंडी हवाएं चलती रहेंगी और पच्चीस दिसंबर तक बूंदाबांदी भी हो सकती है, ये भी मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है।